मैं हूँ जोती कुश्वार आप देख रहे तेरेडियो कनपुरियार राम मंदिर का निर्मार लगभग पूरा हो चुका है प्राण प्रतिष्टा के लिए मंदिर को त्यार किया जा रहा है जो की 22 जन्वरी को राम लला भवे मंदिर में विराजमान होंगे इसके लिए निमंतरड पत्र बाटे जा रहे हैं इसके लिए पियमोदी सहीत कई बड़ी हस्तियाओं को निमंतरड पत्र मिल चुके हैं वहीं आयोध्या में भगवान राम लला के पूजा और अर्चना के साथ पुजारी के लिए भरती प्रक्रिया चालू हो गई है आयोध्या के श्री राम मंदिर में पुजारी के रूप में दुदेश्वरनात वेत के चात्र मोहित पांडे का चैन हुआ है लगबग 3,000 पुजारी की इंटर्वियू में से 20 का चैन किया गया है जिसमें से एक मोहित भी शामित है वेत विद्यापीट के चार लच्मी कांथ ने बताया कि मोहित सितापुर का रहने वाला है मोहित ने दुदेश्वरनात वेत में 7 साल तक राम देव की शिक्षा लिए रामवेत की शिक्षा पूरी होने के बाद अचार की पढ़ाई के लिए तिरुपती चले गए थे अचार की डिक्री लेने के बाद वे पीच्डी की तियारी भी कर रहे थे इसी बीच उन्होंने राम मंदिर की पुजारी के लिए भी आवेदन किया था जिसमें उनका चैन हो गया है दुदेश्वरनात मंदिर के महरत नारायन गिरी ने बताया कि ये पूरे जिले के लिए गर्व की बात है राम मंदिर ट्रस्ट के सदस डॉक्टर अलन मिश्रा ने मुताबिक आवेदिकों की आयू 20-30 साल होनी जरूरी है इसके साथ ही आवेदक ने 6 महा की श्री नाराम नंदिर दिक्षाली और गुरकुल सिक्षा में पढ़ाई होना निवार है राम मंदिर 36 ट्रस्ट ने अभी हाल ही में पुजारियों के वेतन बढ़ाया था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजे सुस्क्राइब कर दीजे बेल आइकन प्लस कर दीजे ताकि कोई भी वीडियो मिस मत हो